जनपद फिरोजाबाद में जिलादिकारी महदयद और असनिवार को जनपद मुख्याले पर हो रे एवियम वा वीवी पैट सेटिंग के कारियों का निरिछट किया साथी उन्होंने बताए कि सेकेंड राउंड का रेंडिमाइजेशन पॉलिटिकल पार्टीज वा अब्जरनल के सामने दस्तारी को पूरा हुआ तथा उसके पाथ अब इंजिनियर्स की देख रेक में बैलेट पेपर सेटिंग हो रहा है जिसके बाग इवियम सेटिंग होगी सेकेंड रैंडिमाइजेशन पॉलिटिकल पार्टीज और अब्जर्वर के सामने दस्तारी को हो चुछा है तो उसके राम में अभी बैलट पेपर हमारा आचेपा है तो इसका सेटिंग कैंडिटेट सेटिंग अभी शूरू हो रहा है उसमें सभी अभी वीवी पैट्स की में पेपर सेटिंग का वेरा चल रहा है उसके बाद ईवी अम से स्टार्ट उरहा है उसमें प्लिटिकल पार्टी से रहे गिए इससे किस उद्देश से यह है के लोगों में जो ध्रम किसी जाघा पैदा नहीं हो इससे क्या मद लाता हूं हूं है आँ यह हम लोग प्रबावित हो सकता है अल्टिमेटली जो मदान्पू का वोटर डिसाइड करता है कौन अपना अपना अपने कॉंस्ट्यूएंसी में नेता बनना है एंपी का वो सेलेक्शन पब्लिक करती है सुत्रों के हवाले से पता चला है कि दिनांग 15 अपरेल को 10 बजी पुर्वान चलवा बस्ती जनपत की कतावर नितर राज की चोर सिंग जी का आगमन कॉंग्रेस पार्टी में जोईनिंग के बाद पहली बार जिले में आगमन हो रहा है जहां से कॉंग्रेस पार्टी ने इन्हें अपनी पार्टी का उम्मीत्वार भी खोशित किया है जानी कौन है राज किसोर सिंग जी समाजवादी पार्टी के कतावर नितर वपूर कैबिनेट मंतरी जो कई बार जिले में कैबिनेट मंतरी रह चुके हैं जिसका भाई समाजवादी सरकार में प्रिच किसोर सिंग जी उर्जय मंतरी राज मंतरी थे वही बेटा शी देवेन पताथ सिंग सानू बस्ती जनपत की युवा जिला पंचैत अध्यच की रूप में कुरसी पे विराजमान है महीं बस्ती जनपत लोगसवा की सीट सपा और बसपा की गडबंदन में यहां की सीट बसपा की खाते में चली गई जहां पर समाजवादी पार्टी और बसपा की गडबंदन उमिद्वार राम प्रिसाथ चौदरी जी को गोसित किया गया वही पर भारती जन्ता पार्टी से मौजूद सांसर स्री हरीष रिवेदी मैदान में राजकिसोर सिंग जी को कॉंग्रेस का उमिद्वार बनाय जाने से बस्ती जन्पत के राजनीती में एक नया भूचाल पैदा हो गया या कायस तिया लगाय जा रहा है कि लड़ाई त्रिकोनी हो गई बस्ती जन्पत की लोगसबा से किसके खाते में जाती है कौन बाजी मारता ही या कहना बहुत ही मुश्किल है इसका फैसला आने वाले समय में बस्ती लोगसबा की जनता ही करेगी दिवीवान इंडिया न्यूस के लिए दिवाकर शर्मा की रिपोर्ट बस्ती यूपी चनपल लखीमपूर खीरी के बरबर कस्वी में बास्पा की कारकरताओं ने पार्टी को छोड़का कॉंग्रेस पार्टी को दाउद एहमत की अगवाई में दिया समर्थन बाकिया जनसंपर वैउनतीस धोरारा लोगसभा की प्रिट्यासी वाप पूर मंत्री जितिन प्रसाथ की समर्थन में जनसंपर किया गया और बास्पा की लदीव सिद्धी की सलीम खान हनीव कुरेशी इस्तियाग खान तोहिद आलम के साथ सैक्रो कारकरताओं ने थामक पॉंग्रिस का दामन साथी मौके पर बरबर नगर अद्धेश शाइद कुरेशी बरबर उपातेश मश्रूर खान प्रदेश कारिकांट सदसर अफींग खान भी मौके पर मौके पर मौजूद रहे टीवीवान इंडिया नियूस के लिए खयाम कुरेशी की रिपोर्ट डखीम पूर खीरी जन पर फिरोजाबाद के धना जसराना छेत की कजबा पाडम जो परिच्छत नगरी की नाम से विख्यात है पताया जाता है कि माभारत काल के पांडो के वंसर राजा परिच्छत के पुत जनमेंजे ने अपने पिता की मृत्यू का बतला सर्व योनी से लिया था जहां जनमेंजे नाग्यक कुंड भी मौजूद है वहीं सकुंड पर एक काली माता का मंदिर भी काफी पुराना बना हुआ है वहीं पास में ही माता टिला धाम के नाम से मंदिर पर आज मेले का आरजन हुआ जहाँ काफी दूर दूर से लोग अपनी मनु कामना पूर होने पर नेजा चड़ाने आया और मेले का आनन्द लिया यह मेला काफी पुराना है लेकिन इस परिच्छत नगरी पर पुरातर्त विभाग के आखे बंद हैं इस कजबे में राजा परिच्छत नाम से कुआ भी मौजूद है जिसे देखने के लिए लोग यहां से दूर दूर से आते हैं वही यहां पुलिस चौकी इंचाज रर्विन सिंग ने मैं फोर्स के मेले में मौजूद रहे मेले के अर्ध विवस्ता को बनाये रखा साथी पुलिस प्रशासन ने कठिन परिश्रम कर मेला कमेटी का सयोग किया और मेला कमेटी के लोग अनिल शर्मा राम भर्ट देव कुमार गुपता प्रम प्रशित हो सकता है यहां विकास की गंगा पहेगी यहां के लोगों को नए-नए काम मिलेंगे साथी सरकार एवं पुरातर तोय भाग से निवेदन है कि इस कस्वे पर एक बर नज़र जरूर डालें जिसे हमारे छेत्रवासियों का उत्धार हो सकें टिवी बान इंडियर न्यूस के लिए गजेंदर सिंग की रिपोर्ट फिरोजावाद